Panjwara Ghogha मुख्य मार्ग स्थित सनहौला थाना क्षेत्र के एस एच चौरासी स्थित मुर्गियाचक गांव के समीप सोमवार की सुबह हाईवा और ऑटो में जोरदार टक्कर हुई। इस हादसे में ऑटो पर सवार युवक सिंटू कुमार सिंह की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई, जबकि पांच अन्य लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घटना सुबह करीब आठ बजे की है। बताया जा रहा है कि ऑटो में सवार सभी लोग मिल्की गर्भुडी गांव के रहने वाले थे और धोरैया थाना क्षेत्र के गौरा गांव बारात में गए थे। बरमाला होने के बाद सभी लोग ऑटो में सवार होकर वापस अपने घर लौट रहे थे, तभी मुर्गियाचक तालाब के पास घोघा की ओर से आ रही एक अनियंत्रित हाईवा ने ऑटो को जोरदार टक्कर मार दी। टक्कर इतनी तेज थी कि ऑटो सड़क किनारे जाकर पलट गया। टक्कर में ऑटो में सवार सभी लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिसमें सिंटू कुमार सिंह की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि ज्योति कुमार, सन्नी कुमार, अमर कुमार और नयन कुमार गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं घटना की सूचना मिलते ही सनहोला थाना पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। वहीं पुलिस ने हाईवा को भी जब्त कर लिया है, लेकिन हाईवा चालक घटना के बाद मौके से फरार हो गया। इधर घटना के बाद मृतक के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है, जबकि इस हादसे के बाद गांव में मातम पसर गया है। फिलहाल पुलिस ने घटना की जांच शुरू कर दी है और आरोपी हाईवा चालक की तलाश में जुट गई है। इधर सिंटू की मौत के बाद स्थानीय लोग और परिजन आक्रोशित हो गए और मुआवजे की मांग को लेकर सड़क जाम कर दिया। इस दौरान करीब सड़क एक घंटे तक जाम रहा, जिसके बाद सनहौला अंचलाधिकारी रजनीश कुमार राय, थानाध्यक्ष चंदन कुमार और क्षेत्र के जनप्रतिनिधि मौके पर पहुंचे और लोगों को समझा बुझाकर जाम हटवाया। भागलपुर जिला विधिक संघ में शनिवार को संपन्न हुए चुनाव के बाद सोमवार को दूसरे दिन भी गहमागहमी के बीच मतपत्रों की छंटनी का दौर लगातार जारी रहा। शाम पाँच बजे तक हर पद के मतपत्रों की छंटनी के बाद उन्हें अलग अलग बक्से में बंद कर दिया गया, जिसे अब मंगलवार को उम्मीदवारों के समक्ष गणना के लिए खोला जाएगा। हालांकि हर उम्मीदवारों की नजरें देर शाम तक कमोबेश दो पदों की गणना को लेकर उत्सुकता बनी हुई रही, लेकिन छंटनी के बीच एकाध उम्मीदवार के द्वारा बवाल भी काटा गया, जिसके कारण अधिवक्ताओं की उत्सुकता आज निराशा में बदल गई। चुनाव पदाधिकारी मोहम्मद शमसुद्दीन ने बताया कि दूसरे दिन भी मतपत्रों की गिनती शांतिपूर्ण संपन्न रही, जबकि एक प्रत्याशी द्वारा मतपत्रों की गिनती के दौरान खलल डालने का प्रयास किया गया, जिसे असफल कर दिया गया। उन्होंने बताया कि चुनाव में विभिन्न पदों के लिए एक सौ चौदह प्रत्याशी मैदान में हैं, जिसके लिए इक्कीस सौ तिरसठ अधिवक्ताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। उन्होंने कहा कि मंगलवार शाम तक परिणाम घोषित हो जाएगा।
आज मेरा शॉर्टिंग हो गया है।
कल आज शॉर्टिंग के बाद भी हम लोगों को दो घंटा खटना होगा। प्रेसिडेंट का, सेक्रेटरी का, जनरल सेक्रेटरी का, दस बक्सा, दस और ये पोस्ट है, दसों का अलग अलग करना होगा, तब कल से हम लोग उसको गिनती करेंगे। जो लोग देखा है उनको दो दिन के बीतने का पता चल रहा है किस तरह का दो दिन गुजरा है। अब आज जो देख करके आप जा रहे हैं तो आप भी आए, सेकंड टाइम आए हैं, फर्स्ट टाइम भी देखा कि कोई भी काम करने वाला रुका हुआ नहीं है, वो अपना कर रहा है और बड़ी ईमानदारी से और मुफ्त में खिदमत कर रहा है। समझिए कि लाइब्रेरी की मदद कर रहा है।
कल
देखिए, कल तो हम लोग दस से ग्यारह तक स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि सब लोग थके हुए भी आने में हो सकता है साढ़े दस ग्यारह बज जाए। ग्यारह बजे से लगभग हमको लगता है कि फिर भी चार घंटा लगेगा, उससे कम नहीं लगेगा।
इस बीच में परेशानी कुछ क्या आई आपको, क्या कि दूसरा दिन है आज?
देखिए, परेशानी बहुत तरह की रही। कोई भूख हड़ताल पर चले गए, कोई जो है कहने लगे कि हमको टाइम और बढ़ाना होगा, किसी ने कहा कि जब तक मेरा बार काउंसिल हम भेजे हैं, जब तक बार काउंसिल से मेरा जवाब नहीं आता है तब तक इलेक्शन को स्थगित रखा जाए। अलग अलग किस्म की परेशानियां रही, लेकिन सब परेशानी को झेलते हुए भी आप लोग भी देखा होगा कि इलेक्शन बड़ा शांतिपूर्ण और एकदम रिकॉर्डेड हुआ कि इक्कीस सौ तिरसठ वोट कास्ट हुआ। और इक्कीस सौ तिरसठ वोट कास्ट होने के बाद आप सुबह भी देख के गए हैं, अभी भी देख करके जा रहे हैं, सारे कैंडिडेट शांतिपूर्वक देख रहे हैं जो उनके सामने हो रहा है, इसलिए उनको कोई परेशानी नहीं, वो अपना देख रहे हैं, खामोश बैठे हुए हैं।
इधर शनिवार की देर रात डी बी ए चुनाव संपन्न होने के बाद बंद पड़ी मतपेटी को कब्जाने के लिए अधिवक्ताओं का एक समूह स्ट्रांग रूम का ताला खुलवाने और उसमें रहने का प्रयास कर रहा था। इस दौरान सत्ताधारी पार्टी का एक नेता अपने अनुरक्षक के साथ अधिवक्ताओं के एक समूह के समर्थन में जिला विधिक संघ परिसर पहुंच गया, लेकिन स्थानीय पुलिस के सक्रिय होने से उन्हें वापस लौटना पड़ा। वहीं इस मामले को लेकर अधिवक्ता राजीव सिंह ने कहा कि इस तरह की घटना काफी निंदनीय है और वह इसकी शिकायत मुख्यमंत्री और बार काउंसिल से करेंगे।
विद्वान की सभा है जिला विधिक संघ bhagalpur, लेकिन जो यहाँ कुछ सत्ता दल के लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं हमारे विधिक संघ में, ये दुर्भावना है। जो हमारे निर्वाची पदाधिकारी आम सभा से बनाए जाते हैं, ये मॉडल रूल के तहत उनको अधिकार दिया जाता है। उनके अधिकार में किसी न किसी प्रकार का यदि किसी अधिवक्ताओं के द्वारा, किसी प्रत्याशी के द्वारा खलल डाला जाता है, ये निंदनीय है। और सत्ता दल के कथाकथित अभी वर्तमान में देखा जा रहा है कि सत्ता दल के नेता वो अपने अंगरक्षक के साथ हमारे डी बी ए में रात्रि में, मध्यरात्रि में आकर के और ये कुछ हम लोगों को भयभीत करने का अधिवक्ताओं के बीच जो आने का काम करते थे, मैं पूर्ण रूप से निंदा करता हूं। ये चुनाव शांतिपूर्वक कराया गया है और ये हम लोगों के बीच का मामला है, किसी न जाति विशेष का मामला है, न किसी पार्टी विशेष का मामला है। इसको यदि किसी ने पार्टी विशेष बनाने का यदि मंशा रखता है तो हम अधिवक्ता उनको मुंह तोड़ जवाब देंगे। और कोई भी लोग अस्त्र शस्त्र का प्रयोग करके हम अधिवक्ताओं को डराने धमकाने का भी कार्य करते हैं तो हम एक हम अधिवक्ता एकजुट होकर इसका मुकाबला करेंगे। ये निर्वाचन, ये चुनाव मात्र दो वर्ष के लिए है, लेकिन हम लोग जब से नामांकन होते हैं, जब से एडमिशन लेते हैं, तब से मेरी अर्थी यही जिला विधि संघ में आती है। ऐसा विश्व का कोई भी संस्था नहीं है जिसमें अर्थी भी यहाँ आने का काम होता हो, जहाँ जिस व्यक्ति का कर्म क्षेत्र अर्थी से समाप्त होता है और डिग्री से प्रारंभ होता है, उस जगह को यदि किसी के द्वारा धूमिल करने का, दूषित करने का काम किया जाता है तो हम अधिवक्ताओं को इसके लिए सोचने का समय आ गया, इसके संवरने का समय आ गया और हम लोग इस पर सोचेंगे, गंभीर चिंतन करेंगे।
अगर आप अपने बच्चों की हकलाहट, तुतलाहट या मूक बधिरता को लेकर चिंतित हैं या बढ़ती उम्र के साथ बहरेपन की समस्या से परेशान, तो चिंता छोड़िए, क्योंकि अब भागलपुर में आ गया है इन सब का समाधान। Nirala speech and hearing clinic. Audiology, speech therapy के साथ साथ विश्व स्तरीय best digital hearing aid with rechargeable and Bluetooth facility. तो आज ही सुनने की जांच कराएं तथा सुनने की मशीन लगवाएं। Nirala speech and hearing clinic. हमारा पता है बड़ी पोस्ट ऑफिस के सामने, मेट्रो मिर्ची रेस्टोरेंट तथा सेंट्रल बैंक वाले रोड में, Bhagalpur. Mobile seven zero five zero one nine double three four one. हमारी दो और भी शाखाएं हैं, पूर्णिया में Panchvati complex, Bihar talkies road, line Bazar, Purnia और अररिया में टाउन हॉल के सामने वाले मिर्जा गालिब रोड में ए बी मेडिकल के समीप।
भागलपुर पुलिस ने एक अंतर्राज्यीय चोर गिरोह का पर्दाफाश किया है। यह चोर गिरोह भागलपुर सहित आसपास के जिलों और बिहार से सटे राज्यों में चोरी और डकैती जैसी घटनाओं को अंजाम दे रहा था। पुलिस ने इस मामले में आठ अभियुक्तों को भी गिरफ्तार किया है। विधि व्यवस्था डी एस पी चंद्रभूषण ने बताया कि क्षेत्र में हो रही चोरी की घटनाओं पर लगाम लगाने के लिए पुलिस ने कुछ संदिग्ध अपराधियों की मोबाइल नंबरों की निगरानी शुरू की थी, जिसमें डी आई यू की टीम इन नंबरों पर नजर रख रही थी। इन नंबरों को पी एल पर भी रखा गया था। उन्होंने बताया कि पुलिस को पता चला कि अपराधी किसी और लोकेशन पर घटना को अंजाम देने की बात करते थे, परंतु चोरी की घटना कहीं और हो जाती थी। ऐसे में पुलिस के लिए इस गिरोह का पर्दाफाश करना मुश्किल हो रहा था। इसी दौरान पुलिस को सूचना मिली कि यह चोर गिरोह चोरी किए गए सामान और रुपयों का बंटवारा करने के लिए बाईपास थाना क्षेत्र के एक बगीचे में इकट्ठा होने वाला है। इस सूचना के आधार पर पुलिस ने छापेमारी शुरू की और आठ आरोपियों को मौके से दबोच लिया गया। डी एस पी ने बताया कि यह गिरोह काफी समय से सक्रिय था और कई चोरी और डकैती की घटनाओं को अंजाम दे चुका है। फिलहाल पुलिस इस गिरोह से पूछताछ कर रही है और इसके अन्य सदस्यों की भी तलाश कर रही है।
पास थाना अंतर्गत अंतर्राज्यीय चोरों का एक बड़ा गिरोह का पर्दाफाश हुआ है, उससे संबंधित है। इसमें आए दिन जो है पिछले कुछ दिनों में गृहभेदन का कुछ घटना हमारे शहर में घटी थी। आ, मामले को संज्ञान और गम संज्ञान लेते हुए सीनियर एस पी सर के द्वारा सिटी एस पी सर के निगरानी में और D S P law and order के नेतृत्व में एक टीम की गठन की गई। टीम ने जो है गुप्त और तकनीकी रूप से काम किया और सूचना के आधार पर कुल आठ लोगों को गिरफ्तार किया है बाईपास थाना क्षेत्र से, जिनके जिनके पास से जो है आ, बाइक तीन पकड़ा है, एक जो है लैपटॉप है, एक एल ई डी है, चांदी के कुछ आभूषण हैं, मोबाइल हैं, जो सात मोबाइल हैं इनके पास से, एक स्क्रू ड्राइवर, लोहे का एक बोछनी जो है पकड़ाया गया है, लोहे का एक पाइप है, चार्जर, पीतल की एक मूर्ति मिली है और भारी मात्रा में कपड़े मिले हैं इन लोगों के पास से। इनमें से कुछ लोगों के आपराधिक इतिहास भी हैं, जिसमें से मोहम्मद तबरेज उर्फ वैज्ञानिक जो इनका नाम है, तो इनके इनके पास से जो है टोटल आठ आपराधिक इतिहास का पता चला है। छापेमारी दल में जो है नेतृत्व करने वाले थाना अध्यक्ष सूरज कुमार वैभव, इनके साथ डी आई you team के प्रभारी रंजीत कुमार थे, Sub inspector Baijnath Prasad, sub inspector Suraj Bhushan, Sushil Garei, Pramod Ram, Sushil Raj D I U, Ejaz Rizvi D I U और अजय कुमार ए एस आई बाईपास थाना। इसके साथ में सिपाही बच्चन राम भी टीम का हिस्सा थे, साथ में सशस्त्र बल।
रविवार को bhagalpur के असम कॉलेज रोड स्थित गोस्वामी I A S academy में एक ओपन सेमिनार का आयोजन किया गया। इस सेमिनार में यू पी एस सी और बी पी एस सी परीक्षाओं की तैयारी पर छात्रों के साथ विस्तृत चर्चा की गई। कार्यक्रम में आई ए एस गुरु के नाम से प्रसिद्ध रजनीश सिंह तोमर और पी गोस्वामी सर मौजूद रहे। उन्होंने छात्रों को परीक्षा की तैयारी के लिए मार्गदर्शन किया और सफलता प्राप्त करने के लिए आवश्यक टिप्स भी दिए। रजनीश सिंह तोमर ने छात्रों को प्रेरित करते हुए कहा कि यू पी एस सी और बी पी एस सी जैसी कठिन परीक्षाओं को पास करने के लिए कड़ी मेहनत और लगन की आवश्यकता होती है। यदि आप इन परीक्षाओं को पास करना चाहते हैं तो आपको लक्ष्य निर्धारित करना होगा और उसके लिए पूरी तरह से समर्पित होना होगा। वहीं पी गोस्वामी सर ने छात्रों को परीक्षा की तैयारी के लिए एक रणनीति तैयार करने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि सबसे पहले आपको यह तय करना होगा कि आप किस परीक्षा के लिए तैयारी करना चाहते हैं। इसके बाद आपको उस परीक्षा के पाठ्यक्रम का अध्ययन करना होगा और उसके अनुसार अपनी तैयारी भी करनी होगी। वहीं सेमिनार में छात्रों ने परीक्षा से संबंधित विभिन्न पहलुओं पर सवाल पूछे और उनका समाधान भी प्राप्त किया।
छात्रों ने इस सेमिनार को बहुत ही उपयोगी बताया और कहा कि उन्हें इससे काफ़ी प्रेरणा मिली है।